हेलो दोस्तों, अनिल सुपर एकेडमी में आपका स्वागत है। आज हम class 10th के hindi chapter 3 पद खंड के chapter 3 के ऑब्जेक्टिव लेकर आए हैं। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, घनानंद किस काल के कवि हैं? घनानंद किस काल के कवि हैं? तो भक्ति काल के, आदि काल के, रीति काल के, आधुनिक काल के। घनानंद किस काल के कवि है? तो ऑप्शन ग होगा रीति काल के। चलिए आते हैं दूसरा क्वेश्चन पर। सुजान सागर किसकी कृति है? सुजान सागर किसकी कृति है? और तो ऑप्शन ख होगा घनानंद को। सुजान सागर किसकी कृति है? तो घनानंद के। आते हैं तीसरा नंबर क्वेश्चन पर, किसे प्रेम की पीर का कवि कहा जाता है? किसे प्रेम की पीर का कवि कहा जाता है? तो मीरा का, महादेवी वर्मा का, घनानंद के, सुख सूरदास के। किसे प्रेम की पीर का कवि कहा जाता है? तो ऑप्शन ग होगा घनानंद को। आते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन पर, लाक्षणिक, लाक्षणिक मूर्तिमत्ता और प्रयोग वैचित्र्य के कवि कौन है? लाक्षणिक मूर्तिमत्ता और प्रयोग वैचित्र्य के कवि है तो ऑप्शन घ होगा घनानंद। आते हैं पांचवा नंबर क्वेश्चन पर, रीतिमुक्त काव्य धारा के सिरमौर कवि किसे कहा जाता है? रीतिमुक्त काव्य धारा के सिरमौर कवि किसे कहा जाता है? बिहारी को, घनानंद को, पदाधिकार को, मत्तीराम को। रीतिमुक्त काव्य धारा के सिरमौर कवि किसे कहा जाता है? तो ऑप्शन घ होगा घनानंद को। आते हैं छठा नंबर क्वेश्चन पर, घनानंद किस भाषा के कवि हैं? घनानंद किस भाषा के कवि हैं? अवधी, ब्रजभाषा, भोजपुरी, गुजराती। घनानंद किस भाषा के कवि हैं? तो ऑप्शन ख होगा ब्रजभाषा के। आते हैं सातवां नंबर क्वेश्चन पर, घनानंद किसे प्रेम करते थे? घनानंद किसे प्रेम करते थे? तो ऑप्शन ग होगा सुजान नामक नर्तक के से। घनानंद किससे प्रेम करते थे? तो सुजान नामक नर्तक से। आते हैं आठवां नंबर क्वेश्चन पर, घनानंद कवि है, तो घनानंद कवि है पीर के, सुख के, द्वेष की, चित्त के।
घनानंद कवि है तो ऑप्शन क होगा पीर के। आते हैं नौवा नंबर क्वेश्चन पर, मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीले के यहाँ क्या काम करते थे? मुगल बादशाह मोहम्मद शाह रंगीले के यहाँ क्या क्या काम करते थे? मीर मुंशी का। ऑप्शन ख होगा मीर मुंशी का। ऑप्शन ख सही होगा। आते हैं दसवां नंबर क्वेश्चन पर, परहित के लिए देह कौन धारण करता है? परहित के लिए देह कौन धारण धारण करता है? तो ऑप्शन क होगा सूर्य, धरती, चंद्रमा, बादल। परहित के लिए देह कौन धारण करता है? तो ऑप्शन घ होगा बादल। आते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन पर, कवि अपने आंसुओं को कहाँ पहुंचाना चाहता है? कवि अपने आंसुओं को कहाँ पहुंचाना चाहता है? तो ऑप्शन क होगा सुजान के आंगन में। आते हैं बारह नंबर क्वेश्चन पर, निस्वार्थ भाव से निश्चल होकर अपने को समर्पित कर देना किसका कथन है? निस्वार्थ भाव से निश्चल होकर अपने को समर्पित कर देना किसका कथन है? तो ऑप्शन घ होगा घनानंद का। आते हैं तेरह नंबर क्वेश्चन पर, घनानंद का की महत्वपूर्ण रचना है। घनानंद की महत्वपूर्ण रचना है तो ऑप्शन ग होगा सुजान सागर। आते हैं चौदह नंबर क्वेश्चन पर, घनानंद ग्रंथवाली का संप्रदान किया था। घनानंद ग्रंथवाली का संप्रदान किया था तो ऑप्शन घ होगा विश्वनाथ मिश्रा। आते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन पर, घनानंद की कृति का आधार है। घनानंद की कृति का आधार है तो ऑप्शन ग सही होगा, यानी क और ख दोनों सही होगा। सुज सुजान रही नहित और घनानंद कवित, घन आनंद कवि, सॉरी घन आनंद कवि, घन घनानंद की कृति का आधार है सुजान हित, ऑप्शन क सही होगा और ख भी सही होगा, घन आनंद कवित। आते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन पर, मो अश्वाहिनी लो वर्षों में किसकी बात कही गई है? मो अश्वाहिनी लो वर्षों में किसकी बात कही गई है? तो ऑप्शन ख होगा विराह देवता का, विराह देवता का, ऑप्शन ख सही होगा। आते हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन पर, घनानंद के अनुसार प्रेम का मार्ग कैसा होता है? घनानंद का अनुसार प्रेम का मार्ग कैसा होता है? सीधा और सरल, यानी ऑप्शन क सही होगा। घनानंद के अनुसार प्रेम का मार्ग कैसा होता है? सीधा और सरल, ऑप्शन क सही होगा। आते हैं अठारह नंबर क्वेश्चन पर, कौन प्रेम कर सकते हैं? कौन कौन प्रेम कर सकते हैं? निश्चल और निष्कपट ही, निश्चल और निष्कपट ही, ऑप्शन ख सही होगा। आते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन पर, घनानंद किसके द्वारा मारे गए? घनानंद किसके द्वारा मारे गए? तो ऑप्शन ग सही होगा, नदीर शाह के सैनिकों द्वारा। घनानंद किसके द्वारा मारे गए? तो नदीर शाह के सैनिकों द्वारा। आते हैं बीसवां नंबर क्वेश्चन पर, घनानंद की मृत्यु कब हुई थी? घनानंद की मृत्यु कब हुई? ऑप्शन क उन्नीस सौ सत्रह सौ सैंतीस ईस्वी, सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी, सत्रह सौ इकतालीस ईस्वी, सत्रह सौ तैंतालीस ईस्वी। घनानंद की मृत्यु कब हुई? तो ऑप्शन ख होगा सत्रह सौ उनचालीस ईस्वी। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।